नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sudesh ki rasoi यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में लेकर आई हूँ मैं अरबी की सब्जी की बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी, जिसे आप एक बार देख लेंगे ना तो बार बार इसी तरीके से बनाएंगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है अगर आप इस तरीके से बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम है जो अरबी लिए हैं और एक बड़े साइज़ की प्याज और 8 से 10 लहसुन की कली ली है। तो अरबी का छिलका है जो निकाल लेंगे इस तरीके से और आगे पीछे से इस तरीके से कटिंग कर देंगे और जहाँ से ख़राब है अरबी तो उसको भी हटा देंगे। तो अरबी का छिलका है जो निकाल लेंगे इसी तरीके से। तो आप एक एक चीज़ बिल्कुल बारीक तरीके से समझना और फिर आपकी सब्ज़ी देखना कितनी स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। तो इसी तरीके से मैंने सभी अरबी का छिलका है जो निकाल लिया है, ये देखिए। और जो ये मोटे वाली अरबी है तो इनको मैं इस तरीके से चार टुकड़ों में काट रही हूँ। तो इसको बिल्कुल बारीक भी नहीं काटेंगे, तो इसको इस तरीके से ही मोटा मोटा रखा है मैंने। और बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है ये सब्ज़ी अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो। तो आप इस सब्ज़ी को कुकर में भी बना सकते हैं, लेकिन कढ़ाई में सब्ज़ी का स्वाद है जो अलग ही होता है। तो मैं कढ़ाई में ही बनाऊंगी सब्ज़ी को। और इस अरबी को मैंने धो लिया है बिल्कुल अच्छी तरीके से और कढ़ाई में तेल डाला है दो बड़े चम्मच और सीधे अरबी को डाल दिया है। तो मैंने अरबी को बिल्कुल अच्छी तरीके से धो लिया था। तो इसको पाँच से सात मिनट इस तरीके से भूनेंगे तेल में और हल्की सी इसके ऊपर सुनहरी सी परत आ जाएगी। तो फिर इसको निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर। और ये जो बाकी का तेल बच जाता है इसमें हम मसाले भूनेंगे। तो मैं बिल्कुल सिंपल सा तरीका बताऊंगी और खाने में ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी अगर आप इस तरीके से बना लेंगे तो। तो ये जो बचा हुआ तेल था मैंने इसमें डाला है आधा चम्मच अजवाइन। तो हाथों से करस करके डाले अजवाइन, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और साथ ही डाली है मैंने आधा चम्मच हींग। और ये जो बड़ा सा प्याज था इसको मैंने बारीक चॉप किया है, तो ये प्याज भी डाल दिया है मैंने इसके अंदर। और डालेंगे लहसुन का पेस्ट, जो आठ से दस लहसुन की कली ली थी मैंने, उसका पेस्ट बना लिया है, वो पेस्ट डाल देंगे इसके अंदर। और ये लहसुन और पे ये प्याज है जो चार से पाँच मिनट बिल्कुल अच्छी तरीके से भूनेंगे। तो ये देखिए प्याज जो सुनहरे कलर में आ गए हैं। अब इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं। तो आधा चम्मच डाला मैंने हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच है जो डाला है मैंने मिर्च पाउडर। तो ये थोड़ा छोटा चम्मच है तो एक चम्मच भर के डाला है मैंने। और नमक डालेंगे स्वाद के हिसाब से एक चम्मच।
तो इतने से ही मसाले डालेंगे और मसालों को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। और हल्का सा पानी डाला मैंने दो चम्मच के करीब, ताकि सूखे मसाले हैं जो जले ना और अच्छी तरीके से भून जाएं। तो कुछ सेकंड के लिए इन मसालों को भूनेंगे और फिर डाल देंगे अरबी जो हमने ये तल कर रखी थी। तो अरबी को बिल्कुल अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है सब्ज़ी, क्योंकि हमने अरबी को पाँच से सात मिनट पहले तेल में हल्का सा भुना था। तो पाँच से सात मिनट, कम से कम दस मिनट लग जाएंगे और इस सब्ज़ी को पकने में। तो मैं इस सब्ज़ी को थोड़ा सा ग्रेवी वाला बना रही हूँ, तो मैंने इसमें एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है। अगर आप सूखी वाली सब्ज़ी बनाते हैं तो एक गिलास पानी ऐड करें और लो फ्लेम पे इसको पकने दें। तो मैंने इसमें डाली है कश्मीरी मेथी और ढक कर रख दिया है। पाँच मिनट बाद चेक करेंगे इस सब्ज़ी को। तो करीब करीब पाँच मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए, तो पानी है जो आधा जल गया है, आधा बच्चा है। तो अब गैस का फ्लेम है जो मीडियम कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे इसको पकने देंगे पाँच मिनट के लिए और, क्योंकि मैं इस सब्ज़ी को ग्रेवी वाला बना रही हूँ तो लो फ्लेम पे पकने देंगे और थोड़ा-थोड़ा इसके अंदर ग्रेवी रह जाएगा। तो ये देखिए फिर से करीब पाँच मिनट हो गए हैं और सब्ज़ी है जो बिल्कुल अच्छी तरीके से बन गई है। तो मैं आपको ये एक टुकड़ा है जो तोड़कर भी दिखाऊंगी। और ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से घुल गई है ये अरबी। ये देखिए, तो बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम नहीं लगा इसके अंदर। तो आप चाहे तो इसको सुखा भी सकते हैं, सूखी सब्ज़ी पसंद है तो आपको। तो मैंने इसको थोड़ा सा ग्रेवी में रखा है। मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.